हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका ELS News पर। आज की ब्रेकिंग न्यूज़ निकल कर सामने आ रही है। जी हाँ दोस्तों, ये बात करते हैं। जी हाँ दोस्तों, राष्ट्रपति ने कल संसद का संयुक्त सत्र बुलाया। जी हाँ दोस्तों, इमरान सरकार अमेरिका के सामने कश्मीर का मुद्दा उठाएगी। जी हाँ दोस्तों, जम्मू कश्मीर के अनुच्छेद तीन सौ हटाने पर पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान ने आलोचना की है कि पाक राष्ट्रपति आरिफ अलवी ने मंगलवार को संयुक्त संसदीय सत्र बुलाया। इसके लिए राष्ट्रपति ने समन जारी किया है। पाक मीडिया के मुताबिक इमरान खान सरकार कश्मीर मुद्दे को लेकर राष्ट्रीय अदालत जा सकती है। साथ ही पाकिस्तान कश्मीर मुद्दे को अमेरिका के सामने भी उठाएगा। वहीं बात करें अनुच्छेद तीन सौ खत्म करने के फैसले के बारे में तो दोस्तों पाकिस्तान ने इसे गैर कानूनी और यूएन के प्रस्ताव का उल्लंघन बताया है। उन्होंने कहा कि भारत के इस कदम से दो परमाणु पड़ोसी देश के बीच रिश्ते का काफी ज्यादा खराब हो सकते हैं। इससे पहले इमरान खान की विशेष सहयोगी फिरदौस आशिक अवान ने कहा कि वह कूटनीतिक और राजनीतिक तरीके से कश्मीरियों का समर्थन करते रहेंगे। कश्मीर के लोग संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में जाएं। और दोस्तों पाकिस्तानी विदेश मंत्रालय ने कहा कि जम्मू कश्मीर एक अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर मान्यता प्राप्त विकसित देश है और भारत सरकार इस विदित राज्य को लेकर एक तरफा फैसला नहीं ले सकता है। इसी के बीच फैसले के लिए संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में प्रस्ताव रखना चाहिए। इस फैसले का कभी भी जम्मू कश्मीर और पाकिस्तान को स्वीकार नहीं होगा। और दोस्तों अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने 22 जुलाई को इमरान खान के साथ साझा प्रेस कॉन्फ्रेंस में दावा किया था कि नरेंद्र मोदी ने कश्मीर मामले पर मध्यस्थता की पेशकश की थी। इस पर इमरान खान ने कहा था कि अगर आप ऐसा कर सके तो अरबों लोग आपको दुआ देंगे। इसके लिए एक घंटे बाद ही भारतीय विदेश मंत्रालय ने ट्रंप के दावे को नकार दिया था। मंत्रालय ने कहा था कि मोदी और ट्रंप के बीच ऐसी कोई बात नहीं हुई थी जो पाकिस्तान के सारे मसले द्विपक्षीय बात के जरिए हल किए जाएंगे। वहीं पाकिस्तान लगातार कश्मीर में हिंसा फैलाने की कोशिश और एलओसी पर युद्ध विराम उल्लंघन करता रहा है। हाल ही में यह भारतीय सेना ने एलओसी पर पाकिस्तानी बॉर्डर एक्शन टीम सैनिक व आतंकियों की घुसपैठ को नाकाम किया है। जवाबी कार्रवाई बैठ के करीब पाँच से सात सैनिक आतंकी मारे गए। खुफिया विभाग ने कहा कि हाल ही में अलर्ट जारी कर दिया था कि आतंकी संगठन ऐश ए मोहम्मद कश्मीर में धमाकों की साजिश कर रहा है। इसके लिए देश के पंद्रह आतंकी एलओसी के नजदीक सक्रिय हुए हैं। तो दोस्तों धारा तीन सौ को लेकर आपकी क्या राय है हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएगा। और दोस्तों ऐसी ब्रेकिंग न्यूज की अपडेट्स अपने मोबाइल पर पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और क्लिक कीजिए बेल आइकन को और शेयर कीजिए इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ फेसबुक और व्हाट्सएप पर। जय हिंद, जय Bharat, Vande Mataram, good bye, take care.